Tejashwi को मछली खिलाने के बाद अब भारतीय जनता पार्टी को मछली खिलाने के लिए Mukesh Sahani तैयार बैठे हैं। Mukesh Sahani आजकल जहाज पर अपनी बैठक कर रहे हैं, जहां एक तरफ तमाम पार्टियां अपने पार्टी कार्यालय में और होटलों में बैठक बुलाती है और समीक्षा करती है। समीक्षा इस बात की करती है कि जो चुनाव हुआ उस चुनाव में हमारी हार किस तरीके से हुई। तो वहीं Mukesh Sahani का बैठक थोड़ा कैजुअल टाइप का था। ये बैठक जहाज पर की गई, नदी के बीच ये बैठक हुई। हो सकता है कि नेताओं के मन में एक डर हो कि अगर सही नहीं बताएं तो फिर बगल में नदी है और नदी में क्या होगा अब आप समझ लीजिए। होटल में और पार्टी कार्यालय में बैठेंगे तो नेताओं के अंदर का डर खत्म हो जाएगा, लेकिन नदी के बीच में अगर बैठक करेंगे तो नेताओं के अंदर डर जरूर रहेगा। और ये भी दिखाने के लिए कि हम मल्लाह समाज से हैं, हम नदी से जुड़े हुए हैं, हम जमीन से जुड़े हुए हैं, और उसके बाद और दिखावा करने के लिए सामने मछली रख लिया जाएगा तो और लगेगा कि समाज के हित के बारे में सोचते हैं। हालांकि जब टिकट मिलेगा तब किसी और को दे दिया जाएगा, उस समय समाज कहाँ जाता है नहीं पता चलता है। लेकिन Mukesh Sahani को समाज उस वक्त जरूर याद आता है जब बैठक होती है। Mukesh Sahani को समाज उस वक्त जरूर याद आता है जब टिकट लेना होता है, लेकिन जब टिकट देना होता है तब कौन सा समाज, किस समाज से आप आते हैं? नहीं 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 नहीं, सहनी समाज, अरे रे रे, वो उससे दूर रहेंगे हम, वो समाज नहीं। Mukesh Sahani आजकल बैठक कर रहे हैं, आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर रणनीति बना रहे हैं और रणनीति जहाज में बन रही है। ये रणनीति बनाते बनाते उन्होंने कहा कि देखिए हमारे सामने दो बड़ी मछली रखी गई है, एक का वजन 30 केजी है, एक का वजन 25 केजी है, बाकायदा वजन सहित बता रहे थे। और उन्होंने कहा कि अगर आपको मछली खाना है, क्योंकि हम मछली खाते हैं तो विवाद होने लगता है। हालांकि आपके मछली खाने से विवाद नहीं हुआ था, आपने मछली गलत समय में खाया था इसलिए विवाद हुआ था। आपने हिंदू के पर्व के दिन मछली खाया था इसलिए विवाद हुआ था, इसलिए विवाद नहीं हुआ था कि आपने मछली खाया है। अब जब पर्व नहीं है तो आप मछली खा रहे हैं कि मटन खा रहे हैं, कोई देखने भी नहीं जा रहा है। लेकिन विवाद तब हुआ था जब आपने हिंदू के पर्व के दिन मछली खाया था और खुद खाया, Tejashwi को भी खिलाया। हेलीकॉप्टर में आप मछली खाते हैं, किसी को कोई विवाद नहीं। हेलीकॉप्टर में आप केक काटते हैं 200 सभाओं का, उससे भी किसी को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आजकल आप भारतीय जनता पार्टी को ऑफर कर रहे हैं। ऑफर इस बात का कि आपको अगर मछली खाना हो तो आप मेरा दरवाजा खटखटा सकते हैं। यानी Mukesh Sahani अब tejashwiyadav से दूरी बनाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि उनकी जो अगली गठबंधन हो तो वो भारतीय जनता पार्टी के साथ हो जाए ताकि 11 को सीट मिल जाए। याद करिए 2020, 2020 का वो बैठक जब Mukesh Sahani ने भरी सभा में Tejashwiyadav पर यह आरोप लगाया था कि मेरे पीठ में खंजर घोपा गया है, हमें उप मुख्यमंत्री बनाने का दावा किया गया था, वादा किया गया था कि आपको उप मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन यहाँ तो सीट बंटवारे में ही कटौती की जा रही है। जब सीट बंटवारे में कटौती की जाएगी तो क्या उप मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। और उस समय Mukesh Sahani भागे, जीतन राम मांझी भागे और ये दोनों आकर एनडीए के सहयोगी बने, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी ने अपने सीटों में से 11 सीटें Mukesh Sahani को दी थी और जेडीयू ने अपनी सीटों में से 11 सीटें जीतन राम मांझी को दी। भारतीय जनता पार्टी जब 11 सीट दी तो कुछ सीटों पर उन्होंने समझौता किया कि उनके उम्मीदवार होंगे, सिंबल आपका होगा, उम्मीदवार उनके होंगे। और Mukesh Sahani का दुर्भाग्य कि जो भाजपा के उम्मीदवार थे वो चुनाव जीत गए और उसके बाद उनके 4 विधायक जो चुनाव जीते, 11 में से 4 विधायक चुनाव Mukesh Sahani के भी जीते और जीतन राम मांझी के भी 4 जीते। तो जीतन राम मांझी के जो विधायक थे वो सुरक्षित रह गए क्योंकि जेडीयू ने प्रयास ही नहीं किया तोड़ने का। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की नजर Mukesh Sahani के उन तमाम विधायकों पर थी जो भारतीय जनता पार्टी से Mukesh Sahani के पार्टी में जाकर चुनाव लड़े थे। हालांकि एक विधायक की मृत्यु हुई तो वहां से आपको राजद का उम्मीदवार जीत गया, क्योंकि Mukesh Sahani का उम्मीदवार जो जिनकी मृत्यु हुई उनका बेटा अमन जो है वो आपको चले गए राजद में और वो राजद से चुनाव लड़ लेते हैं और उनकी जीत हो जाती है। बचे इनके 3 विधायक, उन तीनों विधायकों को भारतीय जनता पार्टी बड़े ही आसानी से अपने दल में शामिल कर लेती है और Mukesh Sahani फिर से सड़क पर आ जाते हैं। खुद एमएलसी रहते हैं, एमएलसी कोटे से मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं, मंत्रिमंडल में शामिल होकर बताते हैं कि इस बार अब दमखम रहेगा। जितने दिन मंत्री रहते हैं उतने दिन समाज की बात नहीं होती है, विधायक रहते हैं सदन में समाज की बात नहीं होती है, लेकिन जैसे ही एमएलसी पद जाता है, मंत्री पद जाता है, सरकार से हटाया जाता है, बेदखल किया जाता है, उसके बाद ये गठबंधन छोड़ते हैं तो ये घूमने लगते हैं कि इनको निषाद आरक्षण चाहिए। जो निषाद आरक्षण की बात करेगा ये 2024 का लोकसभा चुनाव उसी के साथ लड़ेंगे। अंततः इनको लगा कि अब कोई बात नहीं कर रहा है तो इन्होंने Tejashwiyadav से हाथ मिलाया और Tejashwiyadav से जब हाथ मिलाया तो 3 सीटें इनको दी गई। जो 3 सीटें इनको दी गई उस 3 सीटों में से एक भी सीट पर इन्होंने निषाद को नहीं लड़ने का मौका दिया। इन्होंने कह दिया कि कोई भी सीटें जो है वो निषाद के लिए नहीं है, तो आप वही सीट मांगते जिस पर निषाद लड़ सकता था। ना आपने किसी निषाद को उतारा, ना ही राजद ने किसी निषाद को उतारा और ना ही और दल, भले कांग्रेस ने एक निषाद को इसलिए भी उतारा कि मजबूरी थी, क्योंकि भाजपा से अजय निषाद आए थे कांग्रेस में, इसलिए मुजफ्फरपुर लड़ाना मजबूरी था, तो उन्होंने लड़ा दिया कि चलो एक निषाद को भी लड़ा देंगे, कम से कम कोई तो ये नहीं कहेगा कि किसी निषाद को नहीं लड़ा रहे। लेकिन मुकेश सहनी से एक सवाल जरूर रहेगा कि आप ये बड़े बड़ी गाड़ियों पर, हेलीकॉप्टर और जहाजों पर जो रणनीति बनाते हैं, उस रणनीति का फायदा कार्यकर्ताओं को क्या होता है? आपके पास जो कार्यकर्ता हैं सही मायने में उनको क्या फायदा होता है आपके इन रणनीतियों से? आपके जहाज के पीछे, आपके बस के पीछे जय सहनी कहने वाले, उन्हें क्या फायदा होता है? ये सवाल जरूर रहेगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.